हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो स्वागत है आपका आज की वीडियो में। तो दोस्तों अभी टाइम हो रहा है भाई 12 बज रहे हैं पूरे। तो आज हम पूरे 12 बजे लॉगिन आए हैं भाई। आज है वेडनेसडे और अपनी एथर लेके आया हूँ भाई। आज हम पार्ट टाइम नहीं फुल टाइम करेंगे पूरा, because यार लास्ट वीडियो में पार्ट टाइम ही किया था और यार घर के पास पहुँच जाऊँ ना एकदम, फिर चार्ज करने का मन करता नहीं है। तो तभी मैं आज 12 बजे के आसपास आ गया हूँ लॉगिन यार, कि ज़्यादा लेट भी नहीं होगा। और देखते हैं आज इनकम क्या होती है। बाकी अपना वही करेंगे Ola Uber Rapido, because यार ओला रेट अच्छा दे रहा है भाई अभी। और पोर्टर भी मैं ऑन कर दूंगा, क्या पता पोर्टर पे कुछ बढ़िया मिल जाए। बाकी एक दिन करेंगे भाई बाइक से। मैं सोच रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो भाई बाइक पे बनाऊँ पूरी फुल डे करके। आज भी हम फुल डे करेंगे यार, एक तरह से कोशिश है कम से कम रात को 8 बजे तक तो काम करूँ। उसमें क्या चार्जिंग होगी, कितनी बार चार्जिंग होगी, क्या पैसे लगेंगे, क्या है, सब बताऊँगा आपको मैं। तो भाई आज की वीडियो प्रॉपर देखना, आपको पता चलेगा भाई एथर से हम कितना काम कर सकते हैं। क्या पता मैं रात को 8 बजे से भी ज़्यादा काम करूँ। तो चलिए दोस्तों देखते हैं भाई आज हमारा क्या एक्सपीरियंस रहता है और कौन कौन से कैसे कैसे कस्टमर्स मिलते हैं आज हमें। तो चलिए दोस्तों वेट करते हैं अपनी पहली राइड का। तो दोस्तों मैं 12 बजे लॉगिन आया था यार, और टाइम हो रहा है भाई 12:50। पूरा 50 मिनट वेट किया मैंने, किसी पे राइड नहीं आई। एक दो राइडें आई वो बहुत बेकार थी भाई, छोटी छोटी बस, और कोई राइड ही नहीं आई। तो दोस्तों अब हमने ऊबर पे एक्सेप्ट किया भाई, 200 रुपये की राइड है और हमें जाना है निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन। चलो कोई नहीं यार, चलते हैं भाई निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन चलते हैं। अब ठीक है भाई, थोड़ी लंबी राइड तो मिली, बट पहली राइड के लिए यार सच्ची में बहुत वेट कराया यार, बहुत ज़्यादा वेट। मैं किसी में नहीं भाई, ना ओला में, ना ऊबर में, ना Rapido में, किसी में राइड नहीं। ओला में तो एक भी नहीं आई, ऊबर में एक दो छोटी छोटी बजी वो मैंने ली नहीं, और अब ये बड़ी ली है राइड जिससे कि भाई अपना काम हो जाए। तो मैंने कहा चलो कोई नहीं यार, राइड एक्सेप्ट तो करें भाई, चलें तो काम तो स्टार्ट करें कुछ। तो चलिए दोस्तों चलते हैं भाई, कस्टमर को पिक करते हैं और चलते हैं निज़ामुद्दीन, और वहाँ से देखते हैं फिर क्या मिलता है। वहाँ से तो कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा यार बढ़िया, बट बहुत बुरी हालत है भाई यार। पहली राइड में हमेशा टाइम लगता है, मुझे इतना पता है। आगे से सोच रहा हूँ भाई घर से खोल लिया करूँगा, कोई जहाँ ढंग की राइड मिली वहीं से लपेट लिया। यार बहुत वेट करा देते हैं यार पहली राइड के लिए। तीनों ऐप में यार, तीनों का लगता है सीन सेम ही है मेरे हिसाब से तो। मेरे हिसाब से तो भाई तीनों का सीन सेम ही है, चाहे ऊबर ले लो, चाहे ओला ले लो, चाहे Rapido ले लो। ये चलो अच्छा है भाई, कस्टमर ही मिल गए फटाफट, एकदम सही लोकेशन पे खड़े हुए थे यार। एक सेकंड अंकल, हाँ कोई दिक्कत नहीं, गेट पे छोड़ दूँगा अंकल।
निजामुद्दीन स्टेशन का ट्रिप है मेरा। है?
हाँ गेट तक जा सकता हूँ मैं, अंदर नहीं जा सकता।
आप अंदर भी जाओगे?
हाँ क्यों?
अंदर भी जाओगे? क्यों आप बताओ?
Bike taxi वाले अंदर नहीं जा सकते ना, bike taxi वाले अंदर नहीं जा सकते।
ऐसा नहीं है, टू व्हीलर अलाउ है पूरा।
चलो कोई टू वे अलाउ है, कंफर्म ना अंकल, पक्का ना?
टोल आएगा मेरा आएगा, आपका नहीं आएगा। टोल आएगा मेरा आएगा बिल में जनरेट होके।
हाँ तो लगता है क्या टोल लगता है क्या टू व्हीलर पे वहाँ पे?
आपका टू व्हीलर नहीं है, नहीं लगता ना।
नहीं लगता ना।
आप कंफ्यूजन कर रहे हैं इसलिए तो बता रहा हूँ मैं आपको।
चलिए कोई नहीं, आप कह रहे हैं तो ये OTP बता दो अंकल।
4657।
हाँ 657। हाँ चलिए अंकल जी। हाँ वैसे ये नीचे बंद कर लेना स्ट्रैप नीचे से, यहीं से निकलेगा रास्ता।
हाँ,
चलिए बैठिए।
यहाँ अभी टू व्हीलर उन्होंने फ्री रखे हैं।
अच्छा टू व्हीलर फ्री रखे हैं ना, हाँ फिर कोई दिक्कत नहीं है।
एटीएम के पास ही बोला है ना उन्होंने।
नहीं एटीएम से बाहर आ गए हैं वो, पार्किंग के पास। पार्किंग कहाँ है?
पार्किंग सारी पार्किंग ही है।
यहीं पे तो आरतू भैया, यहीं पे
हैं लो थोड़ा सा और यू टर्न लो आप।
यू टर्न लूँ? हाँ वहाँ पे चलो कोई। अरे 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 भैया सॉरी यार, देखो पीछे भैया थोड़ा सा ये लीजिए भैया, लीजिए भैया 201 पेटीएम।
हाँ यूपीआई करूँगा आपको।
हाँ यूपीआई कर दीजिए, सबसे बढ़िया काम है अंकल ये।
एटीएम सामने टक्कर पे एटीएम है, यही एटीएम है यहाँ पे।
टक्कर बिना उनको उनसे तो पूछना पड़ेगा पहले जा है कहाँ कस्टमर से। कोई नहीं आराम से कर दीजिए।
कितना जनरेट हुआ था?
201। हेलो हाँ भैया बताओ कहाँ पर हो? मैं गेट पे खड़ा हूँ, मेन कस्टमर को ड्रॉप किया है, निज़ामुद्दीन के मेन गेट पे खड़ा हूँ। हाँ उसी गेट पे खड़ा हूँ।
आप कहाँ पर हो? नहीं बस यहाँ से जहाँ से यूटर्न मारते हैं ना, यूटर्न मारते ही जो लेफ्ट साइड पे गेट आता है।
ये बसों के पास खड़े हैं क्या?
आप बसों के पास खड़े हो क्या आप? बसों के पास कहाँ पर अंकल?
आगे जहाँ बस ये टोल पार करते के साथ ही कुछ कदम आगे।
अच्छा चलिए ठीक है भैया, मैं 2 मिनट दो बस, पेमेंट लेके आ रहा हूँ बस मैं आप कैसे आ रहा हूँ। तो दोस्तों कस्टमर भाई बड़ी जल्दी में थे, कस्टमर ने पेमेंट मुझे कैश दे दी, यूपीआई हुआ नहीं उनका, और नेक्स्ट राइड आ चुकी है भाई अपने को, और हमें जाना है भाई हौज़ खास। अरे बढ़िया भाई, ऊबर पे आ चुकी है नेक्स्ट राइड, मैंने रास्ते में एक्सेप्ट कर ली थी। एक्सेप्ट करने भाई दिमाग ख़राब हो गया बहुत ज़्यादा, सही बताऊँ तो। यहाँ पे रास्ते बड़े कन्फ्यूज़न वाले हैं, कस्टमर भी ये भी अंदर ले आए। मैंने कहा कोई नहीं भाई, अब जो मिला है 191 रुपीज़। अरे भाई देखे कस्टमर है कहाँ, बस हौज़ खास जाना है यार, मज़ा आ जाएगा भाई राइड का। एक पहले लंबी राइड लेके आए हम, दूसरी लंबी राइड लेके जाएँ तो अरे वाह। तो दोस्तों ऊबर की भाई सेकंड राइड भी हमने कंप्लीट की, मज़ा आ गया यार, 2 राइडें बढ़िया बढ़िया मिल गई हमें आज ऊबर की। काम कितने का हुआ ये देखते हैं भाई। पहली राइड में मिले भाई 23 किलोमीटर के 190 रुपये के आसपास, चलो ठीक है भाई। इस राइड में मिले हैं भाई 10.8 किलोमीटर के 115 रुपये, ठीक है। लगभग कितना काम हो गया भाई अपना, देखें दोस्तों 281 रुपये का काम हो गया यार। और स्कूटी की बैटरी है भाई अपनी 55%। अब देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट राइड हमें क्या मिलती है। यार ऊबर के भाई 25 रुपये तो अब देने ही है, 25 रुपये हम वसूल कर चुके हैं भाई, अगर 10% कमीशन भी लगाई जाए ऊबर की तो अब तो भाई पूरा दिन अगर ऊबर भी चलाएंगे हम तब भी हमारी कमाई हो जाएगी मेरे हिसाब से, फ्री ऑफ कॉस्ट चला सकते हैं। क्योंकि 25 रुपये वसूलने के लिए यार मिनिमम 250 रुपये का काम चाहिए अपने को ऊबर पे, और हम कर चुके हैं 281 रुपये का काम। अब कमीशन नील है, पूरा दिन चलाओ ऊबर, कुछ भी करो, कोई भी काम करो। तो चलिए दोस्तों देखते हैं भाई क्या करते हैं अब, कोई राइड मिल जाए बढ़िया सी तो हम राइड लेके निकलें फिर, because ride के बिना तो अपना काम चलेगा नहीं। वेट करते हैं दोस्तों यहीं पे पास में। तो दोस्तों बड़ी देर वेट करने के बाद यार अपने को ना राइड मिल चुकी है ऊबर पे, और हमें जाना है भाई सैनिक विहार। बढ़िया भाई सैनिक विहार की राइड है, और कस्टमर भी यहीं से है यार, यहीं कहीं से मैडम है कोई, पता नहीं यार मैडम हो या जेंट्स हो, मैं कह तो सकते नहीं कुछ। देखते हैं भाई कौन है कस्टमर। महक जी के नाम से मैं लीजिए हम OTP।
तो दोस्तों ऊबर पे भाई हमने राइड कंप्लीट की, हम आ चुके हैं द्वारका मोड़। और भाई मिले कितने इसमें हम ये देखें ज़रा भाई, 229। अरे यार नंगली विहार नहीं जाऊंगा भाई मैं, वो फंसा देगा बस। ये भाई मिले कितने, अरे 218 रुपये मिले भाई। कितने किलोमीटर के दोस्तों, एक सेकेंड यार देखें भाई, 218 रुपये मिले हमें 23 किलोमीटर के। अरे बहुत ही बढ़िया यार। चलो यार हेलमेट रखते हैं दोस्तों। और स्कूटी की बैटरी है भाई 20% यार, पर घर जाने का मूड है नहीं मेरा, सही बताऊँ तो। थोड़ा काम और करेंगे यार अभी तो। यहीं पास में लगभग 2 किलोमीटर पे चार्जर है भाई। हीरो का चार्जर तो मिला नहीं अपने को, एथर का ही मिला है। चलो कोई नहीं, एथर का ही चार्ज कर लेते हैं यार, 50-60 रुपये खर्च होंगे पर काम तो करें। अरे पूरा 500 रुपये का काम कर लिया भाई मैंने। तो चलिए दोस्तों यहाँ से ऊबर को ऑफलाइन करते हैं और चलते हैं भाई चार्जर पे। तो दोस्तों स्कूटी तो भाई हमने चार्ज कर ली द्वारका मोड़ के पास से ही, और ये देसवाल स्क्वायर नाम से कोई है चार्जर। हाँ बढ़िया यार, स्कूटी तो चार्ज हो गई भाई 76%। अब देखना भाई राइड क्या आती है। ऊबर रैपिडो दोनों खोल दिया मैंने, मैं ओला भी खोल ही देता हूँ वैसे, क्या पता कुछ बढ़िया राइड आ जाए यार। अब राइड दे दो बढ़िया सी, because scooty charge हो गई, हम लॉन्ग रूट पे जा सकते हैं आराम से, और लॉन्ग रूट के लिए ही हमने काम किया है, करना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं भाई अब राइड क्या आती है। अभी टाइम हो रहा है भाई 5:55। अप्रॉक्स मुझे 45 to 50 minutes लग गए स्कूटी चार्ज करने में। मैंने 17% पे लगाई थी और 76% करके उतारी है भाई। तो चलिए दोस्तों देखते हैं भाई अब क्या राइड आती है अपने को। I hope कोई बढ़िया राइड आए, हम भी लॉन्ग रूट पे जाएं यार, थोड़ा वहाँ भी कहीं और भी चार्ज कर लेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो। बस कोशिश है कि भाई अपना टारगेट पूरा करें आज का। तो चलिए दोस्तों वेट करते हैं अपनी राइड का। तो दोस्तों यार द्वारका मटियाला के पास से ना एक छोटी सी राइड लेके आया था, 63 रुपये में गीतांजलि पार्क तक आ गए हम। और करें भाई इसको पूरा, वहाँ से भी कोई राइड मिल नहीं रही थी यार। अब पता नहीं भाई राइडें कहाँ गई, ना ऊबर पे ना रैपिडो पे, पता नहीं क्या हो रहा है आजकल, राइडें कम क्यों हो रही हैं भाई इतनी। ये देखो भाई पल्सर गाड़ी खुली पड़ी है पूरी यार, मतलब क्या हो रहा है भाई आजकल। राइडें लो 60 रुपये मिले हैं भाई इसमें, वो बहुत अंदर ले आ गया यार, समझ नहीं आ रहा भाई राइडें गई कहाँ। शाम क्या दिन में भी नहीं है भाई इतनी राइडें। आज आप खुद ही देख लो क्या हाल रहा है, पता नहीं भाई क्या होगा bike taxi का, मुझे समझ नहीं आ रहा। कोई पार्सल वगैरह की भी राइड नहीं आ रही यार ढंग की। मैं तो कह रहा हूँ कोई बढ़िया पार्सल की राइड है लॉन्ग की, हम चलें भी लेके, बट कोई राइड आने को राज़ी नहीं है यार।
मतलब कहीं ना कहीं यार गुड़गांव नोएडा की कोई राइड नहीं आई भाई, ना ऊबर पे ना Rapido पे। मैंने Rapido भी ऑन कर ही लिया था यार रास्ते में, कोई राइड वगैरह आ जाए, बट नहीं कोई राइड नहीं भाई। मजाल है हमारे ऐप्स की तो कोई राइड दे दे हमें। चलिए कोई नहीं दोस्तों, देखते हैं भाई क्या होता है। कभी कभी कुछ दिन ऐसे भी जाते हैं भाई, कुछ ज़रूरी नहीं है कि भाई हर दिन इनकम हो ही जाए। तो दोस्तों ऊबर बाबा ने सुन ली भाई हमारी, पैकेज की राइड दे दी हमको, और हमें जाना है भाई रोहिणी सेक्टर 22 के आसपास, 22 ही है शायद, देख लेना, स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। बट सही है यार, फिर भी रोहिणी के आसपास की राइड मिल गई, बढ़िया है, वहाँ भी हो जाएगा काम ठीक ठाक, वरना चार्जिंग भी है वहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। और खाली जाना यार, क्या पता Rapido की कोई राइड ही मिल जाए वहाँ पे। आ गए भाई कस्टमर के पास, तो देखते हैं भाई क्या मिलता है यहाँ पे। अरे बाप रे डॉगी देखो, देखें भाई ऊबर बाबा कस्टमर को कॉल करके देखें एक बार। तो दोस्तों गीज़र मिला है भाई, कोई नहीं यार बढ़िया, अपने को सही गीज़र मिल गया यार। नहीं अपने को क्या मिलेगा भाई, पार्सल लेके जाना है, फिर भी सही है यार। 19 किलोमीटर का रास्ता है, अब लगा लो तो भाई 10 रुपये किलोमीटर मिल जाएगा मेरे हिसाब से तो इसमें। और ईको मोड पे जाएंगे भाई मस्त, ज़्यादा टेंशन लेने की नहीं। रोहिणी सेक्टर 22 जाना है भाई, वहाँ चलते हैं फटाफट और देखते हैं फिर क्या मिलता है यार रास्ते में। क्या पता कुछ कोई सवारी मिल जाए। मैं Rapido का ऐप भी ऑन कर लूँ या Rapido की होम लोकेशन भी लगा लेता हूँ, बट यार वही पंगा, फिर ऊबर का रेट बढ़ जाएगा, हम ज़्यादा घूमेंगे ना Rapido के चक्कर में तो ऊबर का खर्चा बढ़ जाएगा। चलिए कोई नहीं दोस्तों, देखते हैं भाई क्या करते हैं हम बाकी। चलिए दोस्तों फटाफट डिलीवर करते हैं इस पार्सल को। अरे फ़ोन कहाँ जा रहा है भाई, फ़ोन सीधा हो जा। तो दोस्तों भाई ये पता नहीं यार कहाँ ले आया सेक्टर 22 रोहिणी, भाई साहब बहुत अंदर है यार, बहुत अंदर है। मैं तो खुद पहली बार आया हूँ यार इतना अंदर। भाई दिन में तो फिर भी आया जाए यार, अंधेरे में देखो भाई रात में पूरा सुनसान ही पड़े हैं सड़कें। हद है भाई, इतना सन्नाटा, पूरा अंधेरा ही है भाई, जंगल ही है। इस साइड तो जंगल ही लग रहा है, जंगल क्या मतलब है ही भाई, मैदान ही है पूरा। भाई साहब यहाँ से वापसी की राइड मिलेगी भी पता नहीं यार। अब भाई है देखो राइडें कम है तो मैंने उठा ली थी, इसके पैसे तो मिल जाएंगे ठीक ठाक, बट अब वही ये देखते हैं भाई यहाँ से वापसी में क्या मिलता है। ये देखो अब भाई थोड़ी रोशनी वाली जगह, वरना अंधेरे में तो भाई ऐसी की तैसी हो जाए। और सही बताऊँ तो Ather के साथ तो भाई Ather का इतना अच्छा थ्रो नहीं है लाइट का, तो हालत बुरी हो जाए भाई। चलिए कोई नहीं दोस्तों, फटाफट 800 मीटर का बाकी है बस कस्टमर की लोकेशन, फटाफट ड्रॉप करें भाई अपना गीज़र।
और चलते हैं फिर देखते हैं भाई क्या मिलेगा इस बार हमें यहाँ से। तो दोस्तों भाई हमने सक्सेसफुली डिलीवर कर दिया भाई पार्सल, और हमें नेक्स्ट राइड मिल चुकी है भाई रैपिडो पे, शादीपुर मेट्रो जाना है। अरे वाह
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
भाई, सेक्टर 22 से मुझे उम्मीद नहीं थी यहाँ पे राइड मिलेगी, बट ये है कि भाई राइड मिल गई सक्सेसफुली। और अपने को जाना है भाई शादीपुर मेट्रो। कस्टमर का कॉल भी आ गया भाई, और अब लॉन्ग रूट पे जाना है भाई। चलो बढ़िया, यहाँ से जाएंगे यार आराम से। सही बात है भाई, सही राइड मिल गई अपने को। अब उम्मीद है भाई, या वहाँ पे देखेंगे चार्जिंग का क्या सीन करना है। 53% बैटरी है, उम्मीद है पहुँच जाऊँगा आराम से। अगर जरूरत पड़ी तो घर ही आ जाऊँगा उसके बाद, तब भी कोई टेंशन नहीं है भाई। तो चलिए दोस्तों चलते हैं भाई फटाफट, कस्टमर को पिक करते हैं, मैडम है, और चलते हैं शादीपुर मेट्रो। तो दोस्तों रैपिडो पे भाई हमने ये राइड भी कंप्लीट की, लगभग 15 किलोमीटर की राइड थी यार मेरे हिसाब से। देखें भाई 15 किलोमीटर की थी ना, हाँ 15.7 किलोमीटर की राइड और 141 मिले। चलो ठीक है यार वैसे भी। बाकी देखते हैं यार, मैं थोड़ा सा ना होम रूट ऑन कर रहा हूँ भाई। अब स्कूटी की बैटरी है भाई 37%, मैं देख रहा हूँ क्या पता कोई घर की राइड मिल जाए तो मज़ा आ जाए, वरना यार सोच रहा हूँ चार्जर तो है नहीं यहाँ पे भाई, कोई अपना चार्जर है क्या यहाँ पे कोई चार्जर? तो भाई चार्जर देखें ज़रा भाई, चार्जर तो है बट हीरो का मिल जाता तो बहुत अच्छा था यार। अरे वाह हीरो का है भाई। पूसा रोड, अच्छा पूसा रोड जाना पड़ेगा यार। यार शादीपुर खड़ा हूँ, पूसा रोड कितनी दूर है? 6 किलोमीटर। चलो देखते हैं क्या पता कोई राइड ही मिल जाए घर की। होम रूट लगा दिया मैंने ऊबर और रैपिडो दोनों में। वैसे कमाई तो सही है यार। अरे वाह 777 की इनकम, पूरी 777 की इनकम है भाई ऊबर में। अरे कर लिया भाई व्हीकल सिलेक्ट, ऑनलाइन भी आ गए। कहाँ है भाई? तो चलिए दोस्तों देखते हैं भाई क्या मिलता है हमें इसके बाद।
हेलो दोस्तों, तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी भाइयों। आज जो अर्निंग हुई है भाई, स्टार्टिंग में मुझे लग रहा था थोड़ा मज़ा नहीं है, बट अर्निंग हुई है। इवन कहने को मैं 1 घंटा खाली बैठा हूँ, लगभग 50 मिनट के आसपास मैं खाली बैठा स्टार्टिंग में, एक भी राइड नहीं आई, बट उसके बाद भाई अर्निंग हो गई, फिर भी अर्निंग हो गई, ये सबसे बड़ी बात है यार। और मैंने इसमें जो ऊबर और रैपिडो करे हैं, ओला बिल्कुल भी नहीं किया मैंने, तब भी अर्निंग हो गई, ये सबसे अच्छी बात है। तो सही है यार, अर्निंग अच्छी है, ठीक है। मेरे हिसाब से 1000 का टारगेट लेके चला था, टारगेट अचीव हो चुका है अपना, और I think ठीक है यार, डिसेंट है। और टाइमिंग थोड़ा सा ज़्यादा लग गया यार, देखा जाए तो टाइमिंग देखा जाएगा तो भाई लग ही गया। बाकी मैं आपको बताता हूँ डिटेल्स। दोस्तों ऊबर पे जो मैंने काम किया भाई, काम किया 936 रुपये का, और रैपिडो पे काम किया भाई 183 रुपये का।
और इसमें से मेरी 55 रुपये लगे थे चार्जिंग में भाई, जो मैंने द्वारका मोड़ की थी। और टोटल इनकम भाई जो हुई है 1064 रुपये, 1064 की इनकम हुई है भाई अपनी ऊबर Rapido और इसमें चार्जिंग का पैसा काट के। और उसके बाद 1064 भाई मैं पूरा घर आया हूँ। और जो मेरी गाड़ी चली है वो चली है भाई लगभग 130-40 किलोमीटर के आसपास। तो ठीक है, 1064 की अर्निंग हुई है मेरे हिसाब से यार। देखो टैक्सी में थोड़ी गाड़ी ज़्यादा तो चलती है, इतना तो है ही यार। फूड डिलीवरी में कम चलती है, पर वही ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते रहो, कितने घरों में जाओ, ऊपर जाओ, नीचे जाओ, भाई बहुत टेंशन रहती है फूड डिलीवरी में। तो टैक्सी में गाड़ी ज़्यादा चलती है यार, बट ये Electric है, ट्रैफिक में कोई टेंशन नहीं है, कोई कुछ नहीं मिला अपने को, अपने को सेट मिला यार। और 1064 की अर्निंग हो गई भाई एथर से, और क्या चाहिए मेरे हिसाब से। टाइमिंग देखी जाए तो यार 12 बजे से लेकर लगभग मैं 8:30-9 बजे तक के आसपास घर आया हूँ। अगर आप 9 बजे जाए, 9 घंटे की अर्निंग है भाई ये, तो ठीक है। इवन कहने को 1 घंटा मैंने वेट किया था दोस्तों, 1 घंटा वेट करने के बाद ये अर्निंग हुई है भाई स्टार्टिंग में। उसके बाद भी 5-10 मिनट तो वेट करना ही पड़ा अपने को। कहीं इवन मुझे भी बीच में लग रहा था यार कहीं राइडें खत्म हो गई है, पर राइडें मिल गई लास्ट में और अर्निंग हो गई साथ, सही ठीक ठाक हो गई अपनी अर्निंग। तो यार 9 घंटे की अर्निंग है भाई 1064 रुपये। अपनी एथर को यूज़ किया हमने। और कहने को मेरे को हीरो का चार्जर नहीं मिला, अगर हीरो का चार्जर मिल जाता भाई, वही जो अपने 55 रुपये चार्जिंग के लगे हैं वो बच जाते। बट कोई नहीं यार, क्या कह सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। 55 रुपये चार्जिंग में लगे तो हमारी अर्निंग 1100 प्लस हो जाती। चलो कोई नहीं, क्या दिक्कत है। तब भी यार 1064 रुपये की अर्निंग हो गई, 1000 का टारगेट अपना अचीव हो गया। और मैं आराम से प्रॉपर घर आ गया भाई। 140 किलोमीटर भी अगर गाड़ी लगाए तो 140 किलोमीटर में अपना पूरे घर आ गया। और क्या चाहिए यार मेरे हिसाब से भाई, ठीक है। इस बाकी अभी मैं सोच रहा हूँ भाई ऐसे ऐसे दिन भी काम करेंगे हम, दो दो बार चार्जिंग करेंगे भाई, 2 बार चार्जिंग करेंगे हम। और मेरे हिसाब से उसमें 1200-1300 प्लस जाएगी या शायद 1400 प्लस भी जाए अर्निंग। तो उसके लिए हमें भाई सुबह ही निकलना पड़ेगा, because रात को ठंड हो चुकी है काफ़ी। तो बस यही था यार आज का अपडेट। आज की अर्निंग आपने देखी ली। और भाई INA से जो द्वारका मोड़ की राइड मिली थी ना, वो मैडम भी सही थी, बड़ा मज़ा आया था राइड। मैडम कस्टमर बातें करता रहना यार तो राइड सही चल निकल जाती है हमारी, फिर कोई टेंशन नहीं रहती। बस यही है, कस्टमर अच्छा मिलना चाहिए। कस्टमर अगर वो ना, कई बार कई सन की कस्टमर होते हैं भाई, कई सन की कस्टमर्स मिल जाते हैं दोस्तों, तो फिर हालत बुरी हो जाती है। आप लोगों को पता ही होगा यार कैसे कैसे कस्टमर मिलते हैं। बाकी अर्निंग भी ठीक हो जाए तो फिर और क्या। और एथर, हाँ एथर टाइमिंग ज़्यादा लेती है भाई, थोड़ा जाने में ना टाइम लगता है पेट्रोल बाइक के मुकाबले, बट हाँ सही है भाई, पेट्रोल बच रहा है। और अभी दिल्ली में यही अलाउ है, तो यही काम करो ना यार, क्यों रिस्क ले रहे हो। बाकी रिस्क ले सकते हो, आपके ऊपर है यार सारा का सारा। मेरे पास एथर है, जिसके पास नहीं है भाई रिस्क लो, काम करो, काम तो करना ही पड़ेगा।
Because भाई घर बैठ के काम नहीं चलेगा, घर हमने चलाना, सरकार ने नहीं चलाना, भाई काम करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। जो भाई चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, और जो भाई पुराने हैं प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कर दो यार। भाई हर वीडियो में मैं कहता हूँ आपसे प्लीज वीडियो को शेयर कर दो कि भाई हमें भी थोड़ा सपोर्ट मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.